हेलो स्टूडेंट्स, तो लास्ट टाइम अपन ने पढ़ा था साइक्लोस्टोमेटा, जो क्लास थी साइक्लोस्टोमेटा, जो कौन से डिवीजन में आ रही थी, एग्नेथा में, जिनके अंदर जो अब्सेंट थे। अब उसके बाद क्लास आती है कॉन्ड्रिस्थाइसिस, इनको बोलते हैं कार्टिलेजिनियस फिशीज, ठीक है। तो ये वाली किस में आती है, कौन से डिवीजन में, ग्नेथोस्टोमेटा में। ग्नेथोस्टोम जो हैं उनके अंदर आती है, जिनके अंदर जो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो अब पहले हैं कार्टिलेजिनियस फिशीज, तो कह रहे हैं they are marine animal with streamline bodies and have cartilaginous endoskeleton, कि मैरीन फिशेज मिलेंगी ये जिनकी बिल्कुल स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है और कार्टिलेज का बना हुआ क्या मिलेगा, एंडोस्केलेटन मिलेगा। बोनी एंडोस्केलेटन नहीं होगा इनमें, कैसा मिलेगा, कार्टिलेजिनियस एंडोस्केलेटन प्रेजेंट होगा, इसलिए इनको कार्टिलेजिनियस फिशेज भी बोल रहे हैं, ठीक है। फिर कह रहा है माउथ जो है वो इनका कहाँ लोकेटेड होता है, वेंट्रल साइड में, जो लोअर साइड है बॉडी की उधर इनका माउथ की लोकेशन मिलेगी, mouth is located on ventral side, ठीक है। और नोटोकॉर्ड इनमें, अ, परसिस्ट करती है, notochord is present throughout the life, notochord present रहती है। और गिल स्लिट्स जो हैं वो सेपरेट रहते हैं, पेयर में मिलेंगे, कितने में मिलेंगे, फाइव टू सेवन पेयर्स मिलेंगे, five to seven pairs of gill slit मिलेंगे। एंड विदाउट ओपरकुलम, उन गिल्स की कवरिंग अब्सेंट मिलती है, गिल कवर नहीं होते, इनको क्या बोलते हैं, ओपरकुलम। तो अभी आगे पढ़ेंगे बोनी फिशेज, उनके अंदर देखा जाता है कि उनके अंदर गिल को, गिल्स को कवर करने के लिए क्या प्रेजेंट होता है, ओपरकुलम प्रेजेंट होता है। लेकिन ओपरकुलम की अब्सेंस दिखती है किन के अंदर, कार्टिलेजिनियस फिशेज के अंदर, तो ये गिल कवर इनमें प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। और five to seven pair gill, uh, slit या गिल पेयर प्रेजेंट होते हैं लेटरल साइड में। उसके बाद आता है स्किन, जो इनकी स्किन रहती है वो कैसी रहती है, टफ रहती है, and containing minute placoid scale. तो हमने पीछे वाला पढ़ा था साइक्लोस्टोमेटा, उन, उन पे स्केल्स थे, वो, अ, स्लिपरी स्किन थी उनकी, अ, क्योंकि वो डिवॉइड थे स्केल से, विदाउट स्केल प्रेजेंट थे, स्केल नहीं थे उनके अंदर। लेकिन यहाँ क्या है, माइन्यूट प्लेकोइड स्केल मिलेंगे, जिनकी वजह से इनकी स्किन कैसी हो जाती है, टफ हो जाती है इनकी स्किन, ठीक है। फिर आता है जो टीथ्स हैं, आर मॉडिफाइड प्लेकोइड स्केल, इनके जो, जो में टीथ की प्रेजेंस दिखती है वो क्या ही रहते हैं, मॉडिफाइड प्लेकोइड स्केल ही रहते हैं, विच आर बैकवर्डली डायरेक्टेड, जिनकी पोजीशन कैसी है कि वो किधर डायरेक्ट हैं, बैकवर्डली। और देयर जो आर वेरी पावरफुल और दीज एनिमल्स आर प्रीडेसियस। ये प्रीडेसियस फिशेज होती हैं जो मैरीन वाटर में मिलती हैं, मेनली वो रहती हैं ये।
और due to absence of air bladder, इनके अंदर एयर ब्लैडर भी प्रेजेंट नहीं होता, so they have to swim constantly to avoid sinking. तो सिंकिंग से बचने के लिए उनको कंटिन्यूस स्विम करना पड़ता है क्योंकि उनके अंदर एयर ब्लैडर की प्रेजेंस नहीं होती। एयर ब्लैडर बायोएंसी मेंटेन करने में रोल प्ले करता है, तो वो इनके अंदर प्रेजेंट नहीं होता, तो इनको कंटिन्यूस स्विम करना पड़ता है, ठीक है। एक फिर इम्पोर्टेंट फीचर आता है क्लोइकल अपर्चर। अपर्चर मतलब ओपनिंग, तो इनमें एक कॉमन ओपनिंग रहती है क्लोइकल ओपनिंग, क्लोइकल अपर्चर, वो दिखता है, प्रेजेंट होता है। और genital duct open into cloacal aperture, जो जेनाइटल डक्ट है जिससे गैमेट रिलीज होंगे, जिसमें गैमेट आएँगे, वो भी किसमें ही ओपन होता है, क्लोइकल अपर्चर में ही ओपन होता है। तो ये इनके अंदर प्रेजेंट होता है, जबकि बोनी फिशेज के अंदर क्लोइकल अपर्चर अब्सेंट रहता है, उनमें प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। फिर कह रहा है there is a special structure at the dorsal surface of head, कि उनका जो हेड है उसके डोर्सल साइड में, ऊपर वाली साइड में एक स्पेशल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है in these fishes which is called ampulla of Lorenzini. उसको बोलते हैं स्पेशल स्ट्रक्चर को एम्पुला ऑफ लोरेंजिनी, वो प्रेजेंट रहता है, which works as thermoreceptor organ, जो कैसे काम करता है, थर्मोरिसेप्टर, यानी कि किससे सेंसिटिव रहता है वो, टेम्परेचर सेंसिटिव रहता है वो रिसेप्टर, टेम्परेचर चेंज को पहचान सकता है वो, तो वो प्रेजेंट होता है एम्पुला ऑफ लोरेंजिनी, किन के अंदर, कार्टिलेजिनियस फिशेज के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद आता है जो हार्ट है वो कैसा ही रहता है इनके अंदर, टू चैम्बर्ड हार्ट मिलता है, वन ओरिकल रीजन एंड नीचे वाला वन वेंट्रिकल रीजन प्रेजेंट रहता है इनके अंदर, ठीक है। हार्ट कैसा ही मिलेगा, टू चैम्बर्ड रहता है। अब है एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं इसके, तो एक एग्जाम्पल है स्कोलियोडोन, जिसको क्या भी बोलते हैं, डॉग फिश बोलते हैं, ठीक है, या ये वैसे बोलते हैं कॉमन इंडियन शार्क जो है इंडियन मैरीन वाटर के आसपास जब मिलती है कॉमन इंडियन शार्क। और dog like sense of smell, जो इसकी स्मेलिंग पावर है वो डॉग के जैसी रहती है, इसलिए इसको क्या भी बोलते हैं, डॉग फिश भी बोलते हैं, ठीक है। कैसा नेचर शो करती है ये, वीवीपेरस की डायरेक्ट यंग वन प्रोड्यूस करती है, ठीक है, वो नेचर रहता है इनका। और उसके बाद एक आती है प्रिस, प्रिस्टिस सोफिस या गिटार फिश भी बोलते हैं इसको। उसके अलावा ट्राइगन, ट्राइगन को स्टिंगरे भी बोलते हैं। अ, क्यों? क्योंकि इसका its dorsal fin has poisonous spine, poisonous sting. तो जो इसका डोर्सल फिन है उसमें क्या रहता है, पॉइजनस स्टिंग रहता है, इसके लिए इसको क्या भी बोलते हैं, स्टिंग रे भी बोलते हैं ट्राइगन को, ठीक है। और कौन पार्ट्स बना रहा है स्टिंग को, डोर्सल फिन बनाने लग रहा है। फिर एक एग्जाम्पल आता है टोरपीडो, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक रे, टोरपीडो। तो क्या रहता है, in this fish an electric organ is found, एक इलेक्ट्रिक ऑर्गन मिलता है। एक्चुअली में वो क्या रहता है, which is a modified muscle, modified muscle होती है उसकी। It can give shock Averaging hundred to four hundred volt, सौ से चार सौ वोल्ट तक का वो शॉक जनरेट कर सकता है, जो उसकी वो मॉडिफाइड मसल है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक रे बोलते हैं इसको, ठीक है। वो इसका इलेक्ट्रिक ऑर्गन है जो उसकी वो मॉडिफाइड मसल है वो। इसके अलावा एक एग्जांपल है काइमीरा, तो इसको रेट फिश या घोस्ट फिश भी बोलते हैं। और एक्चुअली में ये क्या होती है, connecting link between bony and cartilaginous fishes. कि अभी हम पढ़ रहे हैं कार्टिलेजिनियस फिशेज, इसके बाद आएगा बोनी फिशेज, तो उनके बिटवीन कनेक्टिंग लिंक का काम करती है कौन सी फिश, काइमीरा, या इसको बोलते हैं रेड फिश और घोस्ट फिश। क्यों? क्योंकि इसके अंदर दोनों के करेक्टर देखे जाते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ओपरकुलम प्रेजेंट, तो नॉर्मल कार्टिलेजिनियस फिशेज में तो ओपरकुलम अब्सेंट रहता है, लेकिन इसके अंदर ओपरकुलम प्रेजेंट रहता है। एंड क्लोइका अब्सेंट, इन फिशेज में तो क्लोइका प्रेजेंट था लेकिन उसमें क्लोइका अब्सेंट रहता है, लाइक इन बोनी फिशेज। तो ये ऐसी फिश है जिसमें कुछ करेक्टर किसके जैसे हैं, बोनी फिश के जैसे भी हैं, और कुछ करेक्टर किसके जैसे हैं, कार्टिलेजिनियस फिशेज के जैसे हैं। तो इसलिए इसको बोलते हैं connecting link between cartilaginous fishes and bony fishes, ठीक है। तो ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं और ये सारे इसके करेक्टर हैं। मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ कि मैरीन ऑर्गेनिजम्स हैं, बिल्कुल स्ट्रीमलाइन बॉडीज मिलेगी, और जो एंडोस्केलेटन है, अंदर का हार्ड स्ट्रक्चर है, इनर हार्ड स्ट्रक्चर, वो कैसा है, कार्टिलेजिनियस नेचर का है, कार्टिलेज का बना हुआ है, बोनी पार्ट अब्सेंट रहता है। माउथ की लोकेशन है वो कैसी रहती है, वेंट्रल साइड में, नीचे वाली साइड प्रेजेंट होगा माउथ, और नोटोकॉर्ड परसिस्ट करती है थ्रू आउट द लाइफ. और गिल स्लिट्स मिलेंगे पेयर में, कितने pair, five to seven pair gill slits मिलेंगे। और क्या होंगे वो, विदाउट ओपरकुलम, उनमें ओपरकुलम प्रेजेंट नहीं होगा, गिल कवर प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। स्किन रहती है वो कैसी रहती है, टफ रहती है, क्योंकि उसके, उसके ऊपर क्या प्रेजेंट मिलेंगे, माइन्यूट प्लेकोइड स्केल्स मिलते हैं उसकी बॉडी पे, ठीक है। और जो टीथ रहते हैं एक्चुअली में वो भी क्या पार्ट रहता है, मॉडिफाइड प्लेकोइड स्केल ही होते हैं, विच आर बैकवर्डली डायरेक्टली, जो हैं अंदर की तरफ मुड़े रहते हैं। और देयर जो आर वेरी पावरफुल जो रहते हैं, इसलिए इन एनिमल्स को क्या भी बोलते हैं, इन फिशेज को प्रीडेसियस फिशेज हों, प्रीडेसियस नेचर शो करती हैं काफ़ी। और due to absence of air bladder, उनमें एयर ब्लैडर होता नहीं है, तो वो खुद से बायोएंसी मेंटेन नहीं कर सकती, so they have to swim constantly to avoid sinking, उनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता है। और क्लोइकल अपर्चर उनके अंदर प्रेजेंट मिलता है, और क्लोइकल ओपनिंग जो रहती है उसी में कौन आके ओपन हो जाता है, जेनाइटल डक्ट भी उसी क्लोइकल ओपनिंग में ओपन हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा कह रहा है जो डोर्सल सरफेस होता है हेड का, वहाँ पे एक स्पेशल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इन फिशेज में, उसको क्या बोलते हैं, एम्पुला ऑफ लोरेंजिनी, जो उनके कैसे काम करता है, थर्मो रिसेप्टर का काम करता है, टेम्परेचर सेंसिटिव होता है वो।
फिर कह रहा है हार्ट जो है वो कैसा है, उसमें टू चैम्बर्ड हार्ट मिलेगा, एक ओरिकल रीजन मिलेगा, एक वेंट्रिकल रीजन मिलेगा। और कॉमन एग्जांपल क्या क्या है, स्कोलियोडोन, प्रिसिस, ट्राइगन, टोरपीडो और काइमेरा, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं जो अलग-अलग फीचर्स के साथ प्रेजेंट हैं, ठीक है। दूसरी जो क्लास है इसके अंदर वो कौन सी है, उस्टिस्थाइसिस, बोनी फिशेज, ठीक है। तो इनका नाम है बोनी फिशेज, यानी कि ये ऐसे फिशेज हैं जिनमें जो एंडोस्केलेटन है वो मेनली किसका बना मिलेगा, बोन्स का बना मिलेगा, ठीक है। तो कह रहा है they are found in fresh water as well as marine water. तो ये वाली जो बोनी फिशेज होती हैं फ्रेश वाटर में भी मिलती हैं और मैरीन वाटर में, में भी प्रेजेंट होती हैं। और एंडोस्केलेटन जो इनका है वो किसका बना मिलेगा, is made up of bones. So these fishes are called bony fishes, इसलिए इनको क्या भी बोलेंगे, बोनी फिशेज बोलते हैं। एंडोस्केलेटन बोन्स का बना हुआ है। और जो एक्सोस्केलेटन है, बाहर की साइड जो हार्ड पार्ट्स मिलेंगे, their exoskeleton is made up of scales. वो किसका क्या प्रेजेंट है बाहर वाली साइड, स्केल्स प्रेजेंट है, विच मे बी साइक्लोइड और टीनोइड स्केल। कार्टिलेजिनियस फिशेज में तो क्या मिले थे, प्लेकोइड स्केल प्रेजेंट थे, और इनमें बोनी फिशेज के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, साइक्लोइड और टीनोइड स्केल प्रेजेंट होते हैं आउटर पार्ट पे एक्सोस्केलेटन की फॉर्म में, ठीक है। फिर गए माउथ जो इनका है वो मोस्टली कैसा रहता है, टर्मिनल माउथ होता है, बिल्कुल आगे एंटीरियर पोर कोने पे प्रेजेंट मिलेगा, टर्मिनल पोजीशन पे मिलेगा। जबकि कार्टिलेजिनियस फिशेज में कहाँ मिल रहा था, वेंट्रल वाली साइड में मिल रहा था, ठीक है। उसके बाद आता है रेस्पिरेशन। तो इनके अंदर रेस्पिरेशन कैसे होता है, respiration by four pairs of gills. इनके अंदर गिल स्लिट ही प्रेजेंट है लेटरल साइड में, लेकिन कितने पेयर हैं इनके अंदर, four pairs gill, gill pair present होते हैं। जबकि कार्टिलेजिनियस फिशेज में कितने थे, फाइव टू सेवन पेयर्स। और इनमें जो गिल्स होते हैं, these gills are covered by, वो किससे कवर होते हैं, गिल कवरिंग होती है क्या, ओपरकुलम, वो इनके अंदर देखने को मिलती है, ओपरकुलम प्रेजेंट रहता है, ठीक है। फिर ओपरकुलम के अलावा एक और क्या है, air bladder is present, air bladder भी इनके अंदर प्रेजेंट रहता है। और there air, these air bladders are hydrostatics. Hydrostatic मतलब that is they help in maintaining balance of body and provide buoyancy. उनके बायोएंसी मेंटेन करने में रोल प्ले करता है, ओवरऑल वाटर कंडीशन में उनकी बॉडी का बैलेंस बनाने में रोल प्ले करता है एयर ब्लैडर, ठीक है। उसके बाद कह रहा है एक और जो फीचर उससे अपोजिट है कार्टिलेजिनियस फिशेज से कि इनके अंदर क्लोइका अब्सेंट रहता है, क्लोइका प्रेजेंट नहीं होता। और in place of cloacal aperture इनके अंदर क्या होता है, anus is present, anus present रहता है, जिससे डाइजेस्टिव वेस्ट एलिमिनेट हो रहा होता है। और जेनाइटल डक्ट जिसमें गैमेट ट्रेवल करते हैं, genital duct open outside the body through separate aperture, और जेनाइटल डक्ट अलग से ओपन हो जाता है किसी सेपरेट अपर्चर, सेपरेट ओपनिंग से, वो एनएस के अंदर ओपन नहीं होता। एनएस ओपनिंग अलग मिलेगी और जेनाइटल डक्ट की ओपनिंग अलग मिलेगी। कॉमन क्लोएका इनके अंदर अब्सेंट रहता है, ठीक है। उसके बाद आता है एम्पुला ऑफ लोरेंजिनी, जो उनके कार्टिलेजिनस फिशेज में डोर्सल साइड में, हेड के डोर्सल साइड में एक थर्मो रिसेप्टर प्रेजेंट था, एम्पुला ऑफ लोरेंजिनी, वो इनके अंदर अब्सेंट रहता है, इन फिशेज के अंदर उसकी प्रेजेंस नहीं मिलती, ठीक है। ये वाला फीचर तो फिर सेम ही है। हार्ट कैसा होता है फिशेज में, टू चैम्बर्ड हार्ट मिलेगा और they are cold blooded animals. Fishes, amphibian, reptiles ये कैसे हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, पोइकिलोथर्मस है, यानी कि ये खुद से अपना बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल नहीं कर सकते, इनका टेम्परेचर वेरी करता है, बॉडी टेम्परेचर वेरी करता है according to environmental condition vary करता है, ठीक है। फिर आता है सेक्सेस जो मिलेंगे मेल फीमेल, वो सेपरेट मिलेंगे, अलग-अलग बॉडी में मिलेंगे, और मेल और फीमेल अपने गैमेट्स कहाँ रिलीज कर देते हैं, वाटर कंडीशन में, तो फ्यूजन भी उनका वाटर कंडीशन में होता है। तो फर्टिलाइजेशन इनका यूजुअली कैसा होता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, जबकि कार्टिलेजिनियस फिशेज में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, इनके अंदर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। और दे आर मोस्टली ओवीपेरस ही रहती हैं, कोई कुछ, अ, मोस्टली ओवीपेरस मैमल्स इनके अंदर मिलेंगे, ओवीपेरस ऑर्गेनिजम्स इनके अंदर मिलेंगे जो एग लेइंग करेंगे, ठीक है। फिर इनकी जो कुछ मैरीन फॉर्म्स हैं और फ्रेश वाटर फॉर्म्स हैं उनके एग्जाम्पल्स बता रखे हैं। तो मैरीन फॉर्म में दो एग्जाम्पल बता रखे हैं, पहला है एक्जोसिटस और एक है हिप्पोकैम्पस। तो जो एक्जोसिटस है उसको फ्लाइंग फिश भी बोलते हैं, क्यों? क्योंकि इट कैन फ्लाई यानी कि ग्लाइड कर सकती है over 400 metre in sea water with the help of enlarge pectoral fin, कि जो उसके पेक्टोरल फिन है वो इसको ग्लाइड करने में हेल्प करते हैं सी वाटर से ऊपर, तो इसको फ्लाइंग फिश भी बोलते हैं। मेरीन वाटर में मिलेगी एक्जोसिटस। दूसरा एक एग्जाम्पल आता है हिप्पोकैम्पस, इसको सी हॉर्स भी बोलते हैं और प्रेग्नेंट मेल भी बोलते हैं। क्या होता है इसमें कि it swim in sea water in vertical position, कि वो कैसे स्विम करता है पानी में, वर्टिकल पोजीशन में, और एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है at the abdomen of male. Male fishes जो रहती हैं हिप्पोकैम्पस में, उनके एब्डोमन में, बेली वाले रीजन में एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर मिलता है जिसको क्या बोलते हैं, brood pouch. In this pouch male collect the egg. तो जो फर्टिलाइज एग होते हैं वो कहाँ कलेक्ट हो जाते हैं सारे, ब्रूड पाउच के अंदर, जो मेल के एब्डोमन रीजन में रहता है वहाँ पे वो कलेक्ट हो जाते हैं, और इसलिए बोलते हैं प्रेग्नेंट मेल, कि उसमें जो फर्टिलाइज एग है उनको कौन कलेक्ट करता है, मेल कलेक्ट करके रखता है अपने एक पाउच में, ब्रूडिंग पाउच के अंदर, जहाँ उनकी फर्दर डेवलपमेंट हो रही होती है, ठीक है।
फिर आ रहा है फ्रेश वाटर फिशेज भी हैं इसके अलावा, तो फ्रेश वाटर फिशेज में कौन सी हैं? लेबियो या जिसको क्या बोलते हैं, रोहू और इंडियन कार्प बोलते हैं। क्लेरियस कैटफिश या मगूर बोलते हैं। कटला, इसको कटला ही बोलते हैं। बेट्टा जो फाइटिंग फिश रहती है, एक्वेरियम फिश रहे, और एक होती है टीरोफाइलम एंजल फिश, वो भी एक्वेरियम फिश रहती है। इसके अलावा आती है गैम्बूसिया जो लार्विवोरस फिश होती है, जो मॉस्क्यूटो के लार्वा पे फीड करती है, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल हैं किसके, बोनी फिशेज के एग्जाम्पल हैं, जिनमें दो एग्जाम्पल्स तो हैं मेरीन फिशेज के और बाकी कैसे हैं फ्रेश वाटर फिशेज के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो आपको ये कंपेरेटिवली याद करना है कि कार्टिलेजिनियस फिशेज में और बोनी में क्या डिफरेंस है। तो ये कहाँ मिल रही हैं, फ्रेश वाटर और मेरीन वाटर दोनों में मिलेंगी। इनका एंडोस्केलेटन बोन्स का बना हुआ है, इसलिए बोनी फिशेज बोलेंगे। एक्सोस्केलेटन में स्केल्स हैं, लेकिन कौन से स्केल हैं, साइक्लोइड और टीनोइड स्केल हैं। उनमें कैसे थे, प्लेकोइड स्केल थे। इनका माउथ कैसा रहता है, मोस्टली टर्मिनल रीजन पे। उनका कैसा था, वेंट्रल पोजीशन पे था। रेस्पिरेशन इनमें गिल्स से ही हो रहा है, कितने पेयर्स गिल मिलेंगे, फोर पेयर्स, उनके अंदर फाइव टू सेवन पेयर्स थे। इनके गिल्स कवर्ड होते हैं ओपरकुलम से, वो जो गिल्स कवर होता है, और कार्टिलेजिनियस में वो अब्सेंट था। इनके अंदर एयर ब्लैडर प्रेजेंस होता है, तो ये अपनी बायोएंसी मेंटेन कर सकती हैं, इनको कंटिन्यूस स्विम की ज़रूरत नहीं भी है। जबकि एयर ब्लैडर अब्सेंट था कार्टिलेजिनियस फिशेज में, उनको कंटिन्यूस स्विम करना पड़ रहा था, ठीक है। इनके अंदर क्लोइका अब्सेंट है और सेपर एनस सेपरेट ओपनिंग रहता है, और जेनाइटल ओपनिंग, जेनाइटल डक्ट की जो ओपनिंग होती है वो भी सेपरेट रहती है, जबकि कार्टिलेजिनियस में कॉमन ओपनिंग थी क्लोइका। इनके अंदर लेम्पुला ऑफ लोरेंजिनी भी अब्सेंट रहता है, जो कि प्रेजेंट था कार्टिलेजिनियस फिशेज में, जो थर्मोरिसेप्टर का काम करता था। हार्ट दोनों में टू चैम्बर्ड रहता है, दोनों कोल्ड ब्लडेड एनिमल हैं, खुद अपना बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर सकते। सेक्सेस सेपरेट मिलेंगे मेल फीमेल, लेकिन इनमें फर्टिलाइजेशन इनमें कैसा होता है, एक्सटर्नल, कि फ्यूजन ऑफ गैमेट कहाँ है, एक्सटर्नल वाटर कंडीशन में। उनमें फ्यूजन ऑफ गैमेट इंटरनल होता है। और दे आर मोस्टली ये कैसे रहते हैं, एग लेइंग होते हैं, ओविपेरस, और मेरीन फॉर्म्स हैं और फ्रेश वाटर दोनों फॉर्म्स इनके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये कंपेरेटिवली बना के इनका दोनों का याद करना है।